Hello friends, आज मैं बना रही हूँ आप सबके लिए नवरात्रि स्पेशल वेज थाली। ये जो मैंने वेज थाली बनाई है, इसमें सबसे पहले मैंने बनाया है सब्जी, हलवा और पराठा। और ये तीनों चीज़ें मैंने एक ही चीज़ से बनाई है, वो है कच्चे पपीते से। जी हाँ, कच्चे पपीते से बनाया है मैंने सब्जी, हलवा और पराठा। तो चलिए ये झटपट सी और बहुत ही टेस्टी रेसिपी कैसे बनाते हैं देखिए मेरे साथ और ज़रूर बनाइए आप भी इसे घर पर। सबसे पहले मैं बनाऊंगी कच्चे पपीते का हलवा। हलवा बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया एक कच्चा पपीता। इसको अच्छे से पहले मैंने धो लिया है। धोने के बाद इसको मैं 2 पीसेस में कट कर रही हूँ। इसके बाद इसके अंदर के जो बीज हैं इसको मैं निकाल लूँगी, वरना जो हम लोग हलवा बना रहे हैं वो कड़वा लगेगा। इसके बाद इसके जो छिलके हैं इसे भी मैं छील लूँगी। फिर यहाँ पे इसको मैं 2 पीसेस में कट करके इसका जो मिडिल वाला पोर्शन है इसको भी हटा लूँगी, वरना हम लोग का जो हलवा है कड़वा हो जाएगा। यहाँ पे मैं इसको कद्दूकस कर ले रही हूँ। यहाँ पे मैंने आधा पपीता लिया है हलवा के लिए और इसको मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। फिर यहाँ पे मैं एक पैन ले रही हूँ, इसमें मैं लूँगी 2 चम्मच घी। आप तेल भी ले सकते हैं, लेकिन हलवा और घी बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है। तो चलिए यहाँ पे मैंने डाल दिया अपना कद्दूकस किया हुआ पपीता। इसको हमें अच्छे से फ्राई करना है। आप ढक के रखिए और लगातार हिलाते रहिए। मैंने पैन को दूसरे गैस में शिफ्ट कर दिया है और साइड में मैं बना रही हूँ चाशनी। चाशनी के लिए मैंने लिया है 1 कप पानी और यहाँ पे लिया है मैंने मिश्री। मैं गुड़ भी यूज़ कर सकती थी, लेकिन मैंने सोचा गुड़ से हलवा थोड़ा लाल हो जाएगा, इसलिए यहाँ पे मैंने मिश्री यूज़ किया है। आपको बस मिश्री को गलाना है, उतना तक ही चाशनी उबालना है और बीच-बीच में आपको जो पपीता है उसको हिलाते रहना है, वरना नीचे जलने के चांसेस हैं। हम लोग की चाशनी ऑलमोस्ट रेडी है। यहाँ पे मैं केसर डालूंगी। यहाँ पे अगर आपके पास है तो आप डालिए, वरना ये ऑप्शनल है। इसके बाद ये चाशनी हमारी पूरी तरह रेडी है, इसको हटा देंगे और पपीते का जो पैन है इसको इस गैस में शिफ्ट कर देंगे। अभी धीरे धीरे हम लोग जो चाशनी बनाया था वो गरम-गरम इसी पपीते में डाल देंगे और इसको लगातार हिलाते रहेंगे। थोड़ी देर के लिए मैं इसको ढक के रख देती हूँ ताकि चाशनी जो है वो अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। देखिए हम लोग का हलवा कितना देखने में सुंदर लग रहा है।
अभी यहाँ पे मैं डालूँगी 1 कटोरी दूध। आपको एक साथ पूरी 1 कटोरी दूध नहीं डालना है, आप 2 या 3 बार में इसको डालिए और जब दूध अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद फिर से डालिए। गैस जो है वो एकदम धीमी रखिए वरना दूध फट जाएंगे। यहाँ पे मैं ऊपर से ड्राई फ्रूट्स और घी का तड़का लगा रही हूँ। सेम मैंने जब बाजरे का खीर बनाया था तब भी वैसे ही तड़का लगाया था। अगर आप देखना चाहते हैं तो मैं आपके साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो लिंक शेयर कर दूँगी। इसके बाद यहाँ पे मैंने सबसे पहले डाला 1 चम्मच केवड़ा वाटर और फिर 1 चम्मच गुलाब जल वाटर। ये सब ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तभी आप डालिए। देखिए हम लोग का हलवा पूरी तरह से रेडी हो गया और इसको मैं अभी एक कटोरी में सर्व कर लेती हूँ। हमारा हलवा रेडी है। अभी हम लोग तैयारी करेंगे पराठे की। पराठे के लिए सबसे पहले मैं बना रही हूँ स्टफिंग। यहाँ पे मैंने पैन में तेल लिया है, 1 चम्मच अजवाइन और 1 चम्मच खसखस डाला है इसमें। इसको अच्छे से हम लोग फ्राई कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे मैंने डाला है कद्दूकस किया हुआ पपीता। पपीता को हम लोग तब तक फ्राई करना है जब तक कि ये नरम ना हो जाए। नरम होने के लिए ऊपर से मैंने डाला है सेंधा नमक। मैं व्रत का खाना बना रही हूँ इसलिए यहाँ पे मैंने यूज़ किया है सेंधा नमक। आप नॉर्मल नमक भी डाल सकते हैं। इसको हमें नरम होने तक अच्छे से फ्राई करना है। यहाँ पे अभी मैं डालूँगी उबले हुए दाल, जो कि मैं अच्छे से मैश कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने 2 चम्मच उबली हुई चना दाल डाला है। अगर आपके पास चना दाल नहीं है तो आप उबले हुए आलू भी डाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे मैं सारे मसाले मिक्स करूँगी, जीरा पाउडर, मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर। इन सभी को हम लोग मिलाएंगे और अच्छे से पपीते के साथ मिक्स कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे मैं डालूँगी कसूरी मेथी। आप चाहें तो धनिया पत्ता भी डाल सकते हैं। इसको अच्छे से फ्राई करना है जब तक कि हम लोग का जो मसाला है उसका कच्चा फ्लेवर चला ना जाए। तो हमारी स्टफिंग्स रेडी है। अभी हम लोग बनाएंगे पराठे। पराठे के लिए मैंने पहले से ही आटा अच्छे से गूंथ के रखा था। देखिए कितना नरम आटा बनाया है मैंने। इसके बाद हम लोग इसको नॉर्मल जैसे पराठा बनाते वैसे ही बनाएंगे। एक छोटी सी लोई लेंगे, इसको ज़्यादा नहीं पतला बेलेंगे क्योंकि अंदर हम लोग स्टफिंग्स भरेंगे। स्टफिंग्स भरने के बाद देखिए मैं कैसे हाथों की मदद से इसको बंद करके हाथों में रोल कर रही हूँ। रोल इसलिए कर रही हूँ ताकि जो स्टफिंग्स है वो चारों तरफ फैल जाए, वरना क्या होता है एक तरफ स्टफिंग ज़्यादा रहती है और एक तरफ स्टफिंग्स कम रहती है। इसको उंगलियों की मदद से इसको थोड़ा बड़ा कर लेंगे। इसके बाद हम लोग इसको बेलन से गोल आकार में रोटी के शेप में बेल लेंगे। ज़्यादा पतला नहीं बेलेंगे क्योंकि हमें पराठा बनाना है। अभी हम लोग पराठे को सेकेंगे। पराठे को एक साइड से अच्छे से सेकने के बाद इसे पलट लेंगे और ऊपर से यहाँ पे मैंने दिया है 1 चम्मच घी। आप तेल भी यूज़ कर सकते हैं। दोनों साइड से हमें अच्छे से इसे सेकना है। देखिए कितने सुंदर तरीके से दोनों साइड से मेरा पराठा सिक चुका है। अभी इसे मैं प्लेट में निकाल ले रही हूँ।
हम लोग का पराठा बिल्कुल रेडी है। अभी हम लोग तैयारी करेंगे पपीते की सब्जी की। देखिए, पपीते की सब्जी के लिए सबसे पहले मैंने सब्जी को एक ही आकार में क्यूब शेप में अच्छे से काट लिया है। सभी पपीते को एक ही शेप में काटने के बाद इसे अभी हम करेंगे फ्राई। फ्राई करने के लिए सबसे पहले लेंगे यहाँ पे हम लोग एक पैन, और पैन में लिया है मैंने थोड़ा सा तेल, और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ कटे हुए पपीते। इनको अच्छे से फ्राई करेंगे और ये जल्दी नरम हो जाए इसके लिए यहाँ पे मैंने ऊपर से डाला है सेंधा नमक। आपको कम से कम 10 मिनट लगेगा अच्छे से पपीते को फ्राई करने में। इसके बाद यहाँ पे मैं थोड़ा सा मसाला डाल रही हूँ, हल्दी और मिर्च, बस इतना ही डालूँगी। इसके बाद इसे अच्छे से फ्राई कर लिया है मैंने, इसको मैं अभी निकाल लूँगी। अभी इसी तेल में मैं फ्राई करूँगी हमारे पनीर के कुछ टुकड़े। ये ऑप्शनल है, आप पनीर की जगह सोयाबीन भी डाल सकते हैं। इसे भी हम लोग अच्छे से फ्राई कर लेंगे इसी तेल में और इसे निकाल लेंगे। इसके बाद जो बचा हुआ तेल है इसी में मैं फ्राई करूँगी उबले हुए आलू। इसको मैंने ऑलरेडी उबाल के रखा है, तो बस मैं थोड़ा हल्का सा फ्राई करूँगी। यहाँ पे मेरा आलू फ्राई हो चुका है, अभी इसको मैं निकाल लूँगी। मैं और तेल नहीं डाल रही हूँ, शुरुआत में मैंने जितना तेल डाला था उसी में मैं पूरी सब्जी बना लूँगी। अब इस तेल में मैं डाल रही हूँ 2 इलायची और कुछ दाने काली मिर्च के। इसके बाद आधा चम्मच कलौंजी और आधा चम्मच जीरा। इसके बाद यहाँ पे मैं डालूँगी कद्दूकस करके कच्ची हल्दी। आप कच्ची हल्दी की जगह अदरक भी डाल सकते हैं। इसके बाद इसे अच्छे से फ्राई करने के बाद यहाँ पे मैं डाल रही हूँ टमाटर। टमाटर डालने के बाद इसे हमें अच्छे से फ्राई करना है। जब टमाटर गल जाए और अच्छे से पक जाए, इसके बाद यहाँ पे मैं मिलाऊंगी मसाले, बट मसाले मैं सूखे नहीं मिला रही हूँ। यहाँ पे मैंने सारे मसाले पानी में अच्छे से भिगो के रख दिए थे। जितने भी आपके पास मसाले हैं, हल्दी, मिर्ची, जीरा, धनिया पाउडर, सबको पानी में अच्छे से घोल लीजिए और ग्रेवी बना के डाल दीजिए। इसके बाद यहाँ पे मैं डाल रही हूँ कच्चा मिर्ची। आपको जितना तीखा पसंद है आप उतना डालिए मिर्ची। इसके बाद यहाँ पे जो फ्राई किया हुआ आलू, पपीता और पनीर रखा था हमने, वो भी यहाँ पे मिक्स कर देंगे। सभी को अच्छे से मिक्स करना है। इसके बाद लास्ट में हम लोग डालेंगे कटा हुआ धनिया। आप धनिया का जगह पुदीना भी डाल सकते हैं, उसका भी फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा इस सब्जी के साथ। थोड़ी देर अच्छे से फ्राई करने के बाद हमारी सब्जी रेडी है। देखिए कितनी यमी लग रही है। इसे मैं सर्व कर लेती हूँ एक कटोरी में। तो हमारी यहाँ पे पपीते की सब्जी भी रेडी है।
तो देखा आपने कितना इजी है बनाना पपीते की सब्ज़ी, हलवा और पराठा। जितना ये देखने में टेस्टी लग रहा है उतना हेल्दी भी है। नवरात्रि चल रहा है, आप भी इसे घर पे ज़रूर बनाइए। झटपट रेडी हो जाता है और बहुत ही टेस्टी भी है। मुझे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी और घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरे वीडियो को लास्ट तक देखिए और मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना भूलिएगा मत। Thank you.